Hi friends, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और एक विंटर स्पेशल बंगालीज के रेसिपी, और ये है सालगम। देख लीजिए, तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे सालगम यानी कि ओलकोपी, olkopir macher jhol puti mach diye। तो ये है एक स्मॉल फिश, उससे आज हम करी बनाएंगे सालगम के। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फर्स्ट में सालगम को अच्छे से कट कर लीजिए, छोटे छोटे पीसेस में कट करूंगी। इस तरह से अच्छे से फर्स्ट में पील ऑफ कर लीजिए, हल्का करके पील ऑफ कीजिए, ज़्यादा करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सीजनल है। और इसको उसके बाद थिनली स्लाइस में पीस कर लीजिए। देख लीजिए, थिनली स्लाइस में पीस कर लिया है। तो ऐसे ही सारे के सारे को पीसेस में कट कर लेती हूँ। Shalgam Ki Sabzi with puti fish बनाने के लिए मैंने फर्स्ट में देख लीजिए ले लिया है पुटी फिश। ये स्मॉल रिवर फिश है, इससे बहुत ही टेस्टी बनते हैं और ये बंगाल में बहुत ही इजीली अवेलेबल है। तो इसको अच्छे से धो के कट कर लिया है। अभी इसके अंदर ऐड करेंगे बस नमक एंड हल्दी। फर्स्ट में हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, साथ ही साथ ऐड कर देंगे 1 टीस्पून सॉल्ट। और अभी फिश के साथ साथ अच्छे से कोट कर देंगे। देख लीजिए इस तरह से। पुटी फिश बहुत ही छोटा छोटा होते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा है। आपके पास जो फिश अवेलेबल है उससे ही बनाइए। तो चलिए अभी कढ़ाई चढ़ाते हैं। लीजिए, मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और अभी ऐड कर दूंगी मस्टर्ड ऑयल 1 टेबलस्पून। फिश को फ्राई करना है तो इसलिए 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को भी फर्स्ट में बहुत अच्छे से गर्म होने दीजिए। देख लीजिए ऑयल हमारे अच्छे से गर्म हो गए हैं। तो अभी ऐड करूंगी puti fish 1 by 1 करके। देख लीजिए सारे के सारे फिश को ऐड कर दिया है। और अभी एक साइड को बस 1 मिनट के लिए फ्राई करेंगे क्योंकि ये बहुत ही स्मॉल साइज का है। तो बस 1 मिनट के लिए एक साइड को फ्राई कीजिए। 1 मिनट हो गए हैं, फिश हमारे एक साइड से फ्राई हो गए हैं। तो अभी फिश को पलट दीजिए 1 बाय 1 करके और दूसरे साइड को बस 30 सेकंड के लिए फ्राई कीजिए, ज़्यादा फ्राई करने का ज़रूरत नहीं है।
फिश हमारे फ्राई हो गए हैं, चलिए निकल लेते हैं। और ऐसे ही सारे फिश को फ्राई कर लेंगे। सारे के सारे फिश हमारे फ्राई हो गए हैं। अभी फ्लेम को लो में कर दीजिए और फ्राई कर लीजिए बड़ी। ये दाल की बड़ी है, ये भी विंटर सीजन में बहुत ही इजीली मिल जाते हैं और घर पे भी बनाते हैं। तो इसको हम फ्राई करेंगे। बड़ी को लो फ्लेम में फ्राई कीजिए, नहीं तो बड़ी जल जाते हैं। लो फ्लेम में फ्राई कीजिए। देख लीजिए बड़ी हमारे गोल्डन ब्राउन होके फ्राई होके रेडी है। तो बड़ी को अभी निकल लेती हूँ। बड़ी को मैंने निकल लिया है और अभी इसी सेम ऑयल में ऐड कर देंगे एनी सीड्स यानी कि राधुनी। साथ ही साथ ऐड कर देंगे 4 ग्रीन चिली, इससे बहुत ही अच्छा एरोमा आते हैं। हल्का सा फ्राई कर लीजिए। ग्रीन चिली हमारे हल्का सा फ्राई हो गए हैं। तो अभी मैं ऐड कर दूंगी Shalgam यानी कि olkopi. बंगाल में बहुत ज्यादा फेमस है olkopir macher jhol puti mach diye। Shalgam add करने के बाद फ्लेम को हाई में कर दीजिए और ऐड कर दीजिए 1 टीस्पून सॉल्ट। ये रेसिपी बहुत ही लाइट रेसिपी है, कुछ भी ऐड नहीं होते हैं, बस नमक एंड हल्दी। तो अभी ऐड करूंगी हाफ टी स्पून हल्दी। मिलाऊंगी, हल्का सा फ्राई करूंगी, ज्यादा फ्राई करने का एकदम भी जरूरी नहीं है। ये बहुत ही लाइट वेट रेसिपी है, लेकिन खाने में एकदम मस्त बनते हैं। घर में जरूर एक बार ट्राई करना और कैसा लगा मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। ऐसे हल्का सा फ्राई कर लीजिए, ज्यादा करने का जरूरत नहीं है। 1 मिनट हो गए हैं तो अभी इसको ढक देंगे और ढक के पकाएंगे मीडियम फ्लेम में बस 3 मिनट के लिए। 2 मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाएंगे, एक बार चलाएंगे। सीजनल जो Shalgam होते हैं वो बहुत ही जल्दी पक जाते हैं, बहुत कुछ करने का जरूरत नहीं है। तो अभी इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी ऐड करने के बाद फिर से ढक्कन लगा के इसको 5 मिनट के लिए पकाइए। 5 मिनट में पानी में उबल आ जाएगी, साथ ही साथ Shalgam हमारी 70% तक कुक हो जाएगी, तो इतना वेट कीजिए। 5 मिनट हो गए हैं, चलिए अभी ढक्कन हटाते हैं।
देख लीजिए पानी में उबाल आ गए हैं। तो अभी इसमें फर्स्ट में ऐड करेंगे फ्राइड बड़ी। तो बड़ी फूल के बड़ी ऐड करने के बाद इसको बस एक बार मिला दीजिए और अभी ढक्कन लगा के इसको 3-4 मिनट के लिए कुक कर लीजिए। मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाएंगे और अभी इसमें ऐड करेंगे पुटी फिश। देख लीजिए सारे के सारे फिश को मैंने ऐड कर दिया है और अभी बस मिला देंगे। बहुत ही हल्का हाथों से कीजिए, नहीं तो फिश टूटने का चांसेस रह जाते हैं। और अभी इसको ढक के बस 2 मिनट के लिए पकाइए। 2 मिनट हो गए थे तो अभी ढक्कन हटाइए। देख लीजिए पानी पूरा का पूरा सूख गए हैं। और अभी इस टाइम मैं ऐड कर दूंगी थोड़ी सी फ्रेशली चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स। अभी बस मिला दूंगी हल्का हाथों से। फ्लेम को हाई में कर दीजिए और मिला दीजिए। देखिए बड़ी कितना अच्छा फूल गए हैं, साथ ही साथ Shalgam भी हमारे पूरा के पूरा अच्छे से पक गए हैं। ये रेसिपी बहुत ही लाइट बनते हैं, तो मैंने जैसे फर्स्ट में ही बताई कि कुछ भी ऐड करने का ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा लाइट रेसिपी है, लेकिन खाने में बहुत ही बढ़िया बनते हैं। घर में ज़रूर एक बार ट्राई करना। चलिए अभी मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसको सर्व कर देती हूँ। देख लीजिए रेडी हो गए हैं बंगाल के फेमस puti mach die olkopir macher jhol, यानी कि Shalgam के सब्जी विद पुटी फिश। तो कैसी लगी मेरी ये easy and light weight recipe? अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आगे जाके ऐसे रेसिपीज रोज रोज अपने फोन पे देखने के लिए नीचे बेल बटन को भी दबा देना। आज के लिए इतना ही। Till then take care, bye bye.